Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आप सब लोगों का बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं previous questions of history. So history एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। कोई भी आप HPSSC जो है हमीरपुर बोर्ड का एग्जाम ले लीजिए तो हर एक, अ, जो है क्वेश्चन पेपर में आपको हिस्ट्री सेक्शन जरूर देखने को मिलेगा। तो ये वीडियो जो है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, इक्वली इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो इन वीडियोस को बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा। इन वीडियोस को जो है आप डेली बेसिस पे ज़रूर देखिए, जो भी मैं प्रीवियस ईयर के पेपर्स को सॉल्व करवाता हूँ। अगर वीडियो से आपको थोड़ा सा भी वैल्यू मिलता है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और नए स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह के वीडियोस जो है चैनल पे बनते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से। कोशिश करें मेरा आंसर देने से पहले खुद ट्राई करें एंड then जो है, अ, आप मेरा आंसर को देखिएगा। पहले क्वेश्चन पे चलेंगे। The main characteristics of the Indus valley civilization was. देखिए सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य लाक्षणिकता जो है क्या थी? तो उनका जो ड्रेनेज सिस्टम था, ऑप्शन बी इसका सही आंसर था। जो ड्रेनेज सिस्टम है सिंधु घाटी सभ्यता का, वो सबसे जो है, अ, मेन कैरेक्टरिस्टिक मानी जाती है उसकी। अगर हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें, इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोला जाता है, क्योंकि पहली जो साइट डिस्कवर हुई थी यहाँ पे वो थी हड़प्पा। तो हड़प्पा जो डिस्कवर की गई थी किसके द्वारा डिस्कवर की गई थी? दयाराम साहनी। ठीक है, नाम याद रखिएगा, दयाराम साहनी के द्वारा जो है, जो है इसको 1921 में डिस्कवर किया गया था। उसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट साइट थी वो थी मोहनजोदारो की, जिसको जो है आर डी बनर्जी ने, आर डी बनर्जी ने डिस्कवर किया था 1922 के अंदर। ओके, एंड और भी जो है जैसे कि सुत कांगेडोर है, इसको जो है स्टीन के द्वारा जो है 1929 को डिस्कवर किया गया। इसके अलावा चन्हूदारो नाम की जो एक साइट है, इसको जो है एन जी मजूमदार ने जो है डिस्कवर किया था 1931 के अंदर। कालीबंगन काफ़ी इंपॉर्टेंट साइट है, इसको जो, अ, है घोष के द्वारा जो है, अ, डिस्कवर किया गया था 1953 में। लोथल एक जो पोर्ट सिटी थी, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन में, उसको आर राव के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था 1953 के अंदर। एक है सुरकोटड़ा, जहाँ से जो है हॉर्सेस के बोन्स जो है आपको प्राप्त हुई हैं, वो जेपी जोशी के द्वारा जो है, अ, इसको डिस्कवर किया गया था 1964 के अंदर। एंड then आती है धोलावीरा गुजरात के अंदर, इसको डिस्कवर किया गया था आर एस बिष्ट के द्वारा 1985 के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में, जिनके बारे में आपको ज़रूर आइडिया होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। Which subject is not dealt with the Puranas. तो पुराणों में किस विषय पर विचार नहीं किया गया है? इनमें से आपको ऐसा विषय बताना है जिसपे पुराणों के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिलती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number D, that is arithmetic. क्या हो जाएगा? Option number D, arithmetic is the right answer. Next question पे चलेंगे।
Which place was famous as the seat of Mahayana learning? तो महायान जो, देखिए महायान विद्या का एक पीठ के रूप में कौन सा स्थान प्रसिद्ध था? तो महायान लर्निंग जो है मेन जो था वो नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार के अंदर, वहाँ पे महायान, देखिए जो आपका बुद्धिज़्म है, बुद्धिज़्म दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, महायान और हीनयान में, ठीक है। ये दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ था। कब हुआ था? जब बुद्धिस्ट काउंसिल जो फोर्थ नंबर की हुई थी, राइट, कश्मीर के अंदर, तो उसमें जो है ये आपके महायान और हीनयान दो सेक्ट में डिवाइड हो गया था, राइट। और ये जो कश्मीर वाली जो थी ये कनिष्क के टाइम पे जो है हुई थी, ठीक है। किसके टाइम पे? कनिष्क के टाइम पे जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल थी, चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, उसमें जो लास्ट वाली थी उसमें जो बुद्धिज़्म था दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, महायान और हीनयान। तो महायान लर्निंग जो है नालंदा यूनिवर्सिटी एक मेन जो है लोकेशन माना गया है, ठीक है। और याद रखिएगा ये जो हुई थी कश्मीर के अंदर एक लोकेशन है कुंडलवन, ठीक है, कुंडलवन में जो है ये 72 एडी के दौरान जो है ये हुई थी, राइट, जिसको जो है वासुमित्रा ने प्रिसाइड किया था, याद रखेंगे वासुमित्रा के द्वारा प्रिसाइड किया गया था, राइट। और किसके टाइम पे हुई थी? कनिष्क के टाइम पे हुई थी, ठीक है जी। कनिष्क के इस कनिष्क उस समय क्या था? राजा था वहाँ का, तो कनिष्क, कनिष्क के टाइम पे हुई थी। और प्रिसाइड किसने करी थी, यानी कि अध्यक्षता किसने करी थी? वासुमित्रा ने करी थी, जब ये हीनयान और महायान दो सेक्ट में डिवाइड हो गया था, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। The medium of exchange of in gold during the Gupta period was known as. तो गुप्त काल के दौरान सोने में जो है विनिमय के माध्यम को किस रूप से जाना जाता है? तो सुवर्णा जो है, सोने का सिक्का जो था वो सुवर्णा के नाम से जो है वहाँ पे जाना जाता था। अब देखिए ये जो गोल्ड कॉइन था ये कुमार गुप्त के टाइम पे जो है स्टार्ट हुआ, कुमार गुप्त के, ठीक है, गुप्ता एम्पायर का एक राजा कुमार गुप्त के नाम से, और इन्होंने जो है इसको गोल्ड कॉइन को स्टार्ट किया। इसके साथ साथ जो है नालंदा यूनिवर्सिटी की भी खोज इन्होंने की थी, याद रखिएगा नालंदा यूनिवर्सिटी गुप्ता टाइम की जो है यूनिवर्सिटी है, इसको फाउंड किया था कुमार गुप्त के द्वारा। और देखिए गुप्ता एम्पायर जो है इसको गोल्डन एज कहा जाता है भारत का, ठीक है, किसका? भारत का गोल्डन एज पीरियड कहा जाता है गुप्ता एम्पायर को। इसके फाउंडर का नाम आपको याद रखना है श्री गुप्त, ठीक है, फाउंडर का नाम क्या था? श्री गुप्त था। और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट रूलर थे वो थे चंद्रगुप्त फर्स्ट, ठीक है, चंद्रगुप्त फर्स्ट जो हैं इनका जो टाइटल था वो था महाराज अधिराज, ठीक है, महाराज अधिराज नाम से जो है इनको टाइटल दिया गया था। फिर इसके बाद चंद्रगुप्त टू हैं, उनका नाम आपको याद रखना है विक्रमादित्य भी था, विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त टू को विक्रमादित्य भी कहा गया है, ओके। और इनके टाइम का एक इंपॉर्टेंट कोर्ट पॉइंट था जिसका नाम था कालिदास, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कालिदास किसके टाइम का था? वो विक्रमादित्य के टाइम का था, राइट। और विक्रमादित्य के टाइम पे ही जो है फाहियान ने, जो चीनी यात्री है फाहियान, उसने भारत की यात्रा करी थी। तो ये सारी चीज़ें जो है गुप्ता डायनेस्टी से रिलेटेड है।
अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। The earliest seeds of Bhakti movement in India are found in. तो भारत में भक्ति आंदोलन के शुरुआती बीज जो है किसमें पाए गए हैं? तो ये सूफी फिलोसफी जो है इसमें पाए गए हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा दोस्तों। अगर भक्ति मूवमेंट की बात करें तो भक्ति मूवमेंट दो पार्ट्स में डिवाइड था, ठीक है। एक कुछ जो फॉलोअर जो थे वो विष्णु के फॉलोअर थे, ठीक है, और उनको क्या कहा जाता था? उनको अलवर्स कहा जाता था, ठीक है, अलवर्स कहा जाता था, जो कि विष्णु की पूजा किया करते थे। दूसरा था, दूसरे थे जो शिवजी की पूजा करते थे, शिवा की पूजा करते थे, उनको बोला जाता था नयनार्स, ठीक है, नयनार्स। तो नयनार्स हो गए और दूसरे अलवर्स। अलवर्स थे जो कि विष्णु की पूजा किया करते थे और नयनार्स जो थे ये शिव जी की पूजा किया करते थे। तो ये दो पार्ट में डिवाइड था, याद रखिएगा, राइट। तो इन दोनों ने, अलवर्स और नयनार्स ने किसके खिलाफ फाइट किया था? याद रखिएगा, कास्ट सिस्टम के खिलाफ। तो भक्ति मूवमेंट जो शुरुआत हुई इनके दोनों के द्वारा जो है ये सबसे पहले किसके खिलाफ थे? कास्ट सिस्टम के खिलाफ थे। और इन दोनों में वुमेन का पार्टिसिपेशन काफ़ी बड़े लेवल पे था, याद रखिएगा, वुमेन का पार्टिसिपेशन काफ़ी बड़े लेवल पे था, राइट। और एक क्वेश्चन और बनता है कि अर्लीस्ट एक्सपोनेंट कौन थे, यानी कि सबसे पहले भक्ति मूवमेंट किसने स्टार्ट करी थी? याद रखिएगा, रामानुजा ने, ठीक है, रामानुजा या फिर रामानुजाचार्य, पूरा नाम भी आप लिख सकते हैं, रामानुजाचार्य के द्वारा जो है यहाँ पे भक्ति आंदोलन को जो है सबसे पुराने जो है प्रतिपादक के रूप में इनको माना जाता है, इनसे शुरुआत हुई है भक्ति मूवमेंट की। तो ये भक्ति मूवमेंट एक ऐसा टॉपिक है, आप देखेंगे हर या दूसरे या तीसरे एग्जाम में जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। Which of the following saints name is associated with Shivaji? निम्न में से किस संत का नाम जो है शिवाजी से जुड़ा हुआ है दोस्तों? तो ये है आपके रामदास, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, रामदास से जो है इनका नाम जुड़ा हुआ है। अब देखिए ये जो कुछ, अब भक्ति मूवमेंट की अगर हम बात करें तो भक्ति मूवमेंट साउथ में भी थी, जैसे तमिलनाडु कर्नाटका है, मिडल में भी थी जैसे महाराष्ट्र है, और नॉर्थ इंडिया में भी थी। तो तमिलनाडु और केरला वाले रीजन में जो है अलवर्स जो थे जो विष्णु के डिवोटी थे, और नयनर्स जो थे ये शिव जी के डिवोटी थे। ओके, कर्नाटका में इनको बसावना कहा जाता था, और महाराष्ट्र के जो हैं यहाँ पे जनान देव, नामदेव, तुकाराम जो है, तीन इंडिविजुअल जो है इन्होंने भक्ति मूवमेंट को फैलाया था। नॉर्दर्न इंडिया में रामानंद, चैतन्य महाप्रभु, गुरु नानक और कबीरदास, रविदास और नानक, मीराबाई जो है इनके द्वारा जो है यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में इसको भक्ति मूवमेंट को फैलाया गया। तो इन सभी जो हैं इनके बारे में ज़रूर पढ़ना है आपने। एक भक्ति मूवमेंट एक सेपरेट चैप्टर है, और जो मैंने आपको किताब बताई है that is मैकबुक, उससे उसमें जो है ये अच्छी तरह से उसमें डिस्कस किया गया है, तो उसको ज़रूर फॉलो करिएगा। अशोक पिलर is located है, अशोक पिलर जो है कहाँ पे लोकेटेड है इनमें से? तो ये है लोरिया नंदगढ़ में, ठीक है, नंदनगढ़ में जो है यहाँ पे लोरिया नंदनगढ़ में अशोक पिलर आपको देखने को मिलेंगे। तो टोटल अशोक जो एडिक्ट्स हैं वो सात हैं, याद रखिएगा। एडिक्ट्स कितने हैं, मेजर एडिक्ट्स की बात करें तो वो सात हैं, और रॉक एडिक्ट्स की बात करें मेजर वो कितने हैं, चौदह हैं।
ठीक है जी। तो ये सेवन जो पिलर एडिक्ट्स हैं अशोक के, ये पहला जो है, पहले नंबर का ये क्या बताता है, अशोक के प्रिंसिपल्स ऑफ प्रोटेक्टिंग पीपल। दूसरे नंबर का बताता है ये धम्म को डिफाइन करता है, राइट। इसके अलावा जो है थर्ड जो है ये प्रैक्टिस ऑफ क्रुएल्टी, हार्शनेस, जो प्राइड है, एंगर है, तो इसको जो है इसके बारे में बताता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ राजुकाज, ये फोर्थ नंबर का है। लास्ट वाला जो है ये fulfilling Dhamma, tolerance of all sects, सभी रिलीजन का जो है सम्मान करना, इसके बारे में जो है सेवन्थ नंबर का जो इसका पिलर एडिक्ट है, ठीक है। तो सात मेजर जो है पिलर एडिक्ट्स हैं और चौदह रॉक एडिक्ट्स हैं मेजर, ठीक है, तो जो कि आपको थोड़ा सा आइडिया रखना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। Most of the building of Fatehpur Sikri are built with. तो फतेहपुर सीकरी जो बना हुआ है उसकी बिल्डिंग जो बनी हुई है वो रेड सैंडस्टोन से बनी हुई है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अब ये जो फतेहपुर सीकरी जो है ये किसने बनाया था? अकबर ने बनाया था। जब अकबर ने जीता था किसको? गुजरात को। तो गुजरात को जो है इसने 1573 में जीता था और उसके उपलक्ष्य में जो है यहाँ पे सिटी ऑफ विक्ट्री भी इसे कहा जाता है। तो सिटी ऑफ विक्ट्री के तौर पे फतेहपुर सीकरी का निर्माण कराया गया अकबर के द्वारा, राइट। और ये अकबर की जो है 12 साल तक कैपिटल रही थी, राइट। आगरा डिस्ट्रिक्ट में ये लोकेटेड है, याद रखिएगा। और 1986 के अंदर जो है फतेहपुर सीकरी जो है ये हमारी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी बन चुकी है, राइट। तो ये सारी चीज़ें फतेहपुर सीकरी से रिलेटेड याद रखिएगा, राइट। चलिए, India was invaded by Timur Lang. तो तैमूर लंग भारत पर कब आक्रमण करता है? तो 1398 में जो है ये आक्रमण करता है। रिपीट होता है क्वेश्चन बार बार एग्जाम में। तो तैमूर लंग कब आया था? 1398 में आया था, राइट। तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। The battle of Plassey was fought in which year? तो बैटल ऑफ प्लासी जो लड़ाई लड़ी गई थी वो कब लड़ी गई थी? तो बैटल ऑफ प्लासी जो लड़ी गई थी वो लड़ी गई थी 1757 के अंदर। ओके, 1757 के अंदर जो है बैटल ऑफ प्लासी जो है लड़ी गई थी। ओके, सो किस किस के बीच में जो है ये लड़ी गई थी? ये सिराजुद्दौला, सिराज उद्दौला, सिराजुद्दौला और जो है इसके साथ थे फ्रेंच ट्रूप्स, फ्रेंच जो है वो भी इनके साथ थे, राइट। और इसके अलावा जो है दूसरी ओर से कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था, ठीक है। दूसरी ओर से था वो था रॉबर्ट क्लाइव इंग्लिश, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, बैटल ऑफ प्लासी और जो आपका बैटल ऑफ बक्सर है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, इनको याद रखिएगा। तो बैटल ऑफ बक्सर कब हुआ था? 1764 में। सो इसको आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि किस किस के बीच में जो है बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। तो ये इसका आंसर जो है आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Who was the first sultan of Delhi to introduce the practice of sijda? तो देखिए सिजदा और पैबोस दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि एक, जो हमारे रूलर हैं दिल्ली सल्तनत के, उन्होंने जो है यहाँ पे इसको इसकी शुरुआत करी थी। तो ये थे ग्यासुद्दीन बलबन, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो सिजदा है क्या एक्चुअली? तो ये क्या था कि जो राजा था, जैसे बलबन राजा है, तो इसके दरबार में जो है लोगों को घुटनों के बल बैठना पड़ता था और ग्राउंड को चूमना पड़ता था इसकी जो रिस्पेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो सिजदा और पैबोस दो नाम की जो चीज़ें हैं इन्होंने इसकी शुरुआत करी थी। और जो बलबन था ये स्लेव डायनेस्टी से बिलोंग करता है। और याद रखिएगा जो स्लेव डायनेस्टी है इसको ममलूक डायनेस्टी भी कहा जाता है, ठीक है। और स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत किसने करी थी, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो है यहाँ पे इसकी शुरुआत करी गई थी। कब से? 1206 से लेके बारह सौ छियानवे तक जो है, 1290 तक जो है, सॉरी, ये जो है ये चली थी, राइट, इनकी डायनेस्टी। अब इसके अलावा जो है बलबन से और क्वेश्चन क्या बनते हैं कि चालीसा की शुरुआत किसने करी थी। चालीसा की शुरुआत जो है इन्होंने करी थी, जिसमें 40 इंपॉर्टेंट मिनिस्टर जो हैं उनकी एक काउंसिल बनाई गई थी, जिनको हर एक पर्टिकुलर काम के लिए जो है चुना गया था, राइट। याद रखिएगा बलबन की रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि बहाउद्दीन जो है इनका नाम है, याद रखिएगा असली नाम क्या था, बहाउद्दीन, ओके। और इन्होंने एक नया फेस्टिवल लॉन्च किया था या फिर इंट्रोड्यूस किया था, that is Navroz, Navroz नाम का, ठीक है, पर्शियन फेस्टिवल था ये, और ये जो है इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, ओके। सो इन्होंने एक और चीज़ स्पाई सिस्टम भी स्टार्ट किया था। स्पाई सिस्टम दो रूलर ने आपको पता होगा स्टार्ट किया था, एक तो बलबन ने स्टार्ट किया और दूसरा जो स्टार्ट किया था वो किया था कुत सॉरी अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। इन दोनों ने स्पाई सिस्टम जो है स्टार्ट किया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। The clarion call Delhi Chalo was given by. Delhi Chalo का जो नारा था आपको पता होगा किसने दिया था, तो ये सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी जेन्युइन क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में ये पूछा जाता है, ठीक है। और ये सुभाष चंद्र बोस ने ये कब दिया था? सिंगापुर में दिया था, ठीक है, सिंगापुर में दिया था। आपको पता होगा जापान की जब जो है ये किसकी साइड थे, ये जापान की तरफ थे, राइट। और जापान फोर्सेस ने जब सिंगापुर को कैप्चर किया था जर्मनी से, तो उसी दौरान जो है इन्होंने वहाँ पे उनको ज्वाइन किया और सिंगापुर में जाके जो है इन्होंने दिल्ली चलो का वहाँ पे नारा दिया था। इसके अलावा देखिए दोस्तों, national army, Indian national army की शुरुआत भी जो है इन्होंने 21 अक्टूबर 1943 में जो है बनाई थी, ठीक है, जिसको आज़ाद हिंद फौज के नाम से भी आप जानते हैं। अब देखिए दो सेशन में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो है प्रेसिडेंट रह चुके हैं। वो कौन-कौन सा सेशन है? एक था 1938 का सेशन और दूसरा था 1939 का सेशन। 1938 का सेशन जो था ये हरिपुर का सेशन था और दूसरा जो 1939 वाला सेशन था ये था त्रिपुरी का, ये दो सेशन हैं जिनमें जो है ये प्रेसिडेंट रहे हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के। इनकी बात करें दोस्तों तो सुभाष चंद्र बोस ने 1920 में जो है 1920 में इंडियन सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था, जब जो कि उस समय जो है कहाँ पे होता था, इंग्लैंड के अंदर होता था, ठीक है। लेकिन इन्होंने इसको 1920 में ही छोड़ दिया क्योंकि नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट जो है गांधी जी के द्वारा जो है वहाँ पे लॉन्च कर दिया गया था, तो इन्होंने जो है इसी दौरान जो है इसको छोड़ दिया। एक और चीज़ आपको याद रखनी है, 1939 में इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की जो है शुरुआत करी थी। क्वेश्चन पूछा था फॉरवर्ड ब्लॉक नाम की जो है ऑर्गेनाइजेशन किसने शुरुआत करी, 1939 में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो है इसकी, इसको बनाया गया था और साथ ही साथ किसान सभा को भी जो है इन्होंने बनाया था, किसान सभा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन हैं इनसे रिलेटेड आपको याद रखने हैं। दो और चीज़ें याद रख लो कि एक तो इन्होंने दिल्ली चलो का नारा दिया था, दूसरा जय हिंद। जय हिंद का पूछा आता है, जय हिंद का नारा किसने दिया है, तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया है। दोस्तों इस, इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है जो कि आपको याद रखनी है, that is the Indian struggle. The Indian struggle नाम की जो है इनकी ऑटोबायोग्राफी है, द इंडियन स्ट्रगल, ठीक है, दिमाग में बैठा लीजिए द इंडियन स्ट्रगल। 1945 में प्लेन क्रैश हुआ था, उसी दौरान जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। So these were the important things you have to remember regarding the Subhash Chandra Bose, right. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Who conceived the idea of Pakistan? देखिए पाकिस्तान की कल्पना जो है सबसे पहले किसने करी थी, उनका नाम आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, रहमत अली, चौधरी रहमत अली इनका पूरा नाम था, राइट। तो दूसरी चीज़ ऐसे पूछी जा सकती है कि किसने पाकिस्तान नाम की टर्म दी थी, तो वो भी आंसर जो है सेम हो जाएगा, ठीक है। नाउ और नेवर नाम की जो है एक बुकलेट थी, उसमें जो है इन्होंने ये चीज़ वहाँ पे मेंशन करी थी, ओके। अब देखो <clears throat> सबसे पहले देखिए लाहौर सेशन हुआ था। लाहौर सेशन जो हुआ था वो हुआ था 1940 में, जहाँ पे मुस्लिम लीग ने एक सेपरेट कंट्री बनाने की बात कही थी। ये बात आपको याद रखनी है कि लाहौर सेशन 1940 में जो हुआ था उसमें मुस्लिम लीग ने बोला था कि हम जो है एक सेपरेट मुस्लिम नेशन बनाएंगे जिसका नाम होगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान कब बना था? 14 अगस्त को। इंडिया इंडिपेंडेंस जो लेता है वो 15 अगस्त को लेता है और पाकिस्तान ठीक एक दिन पहले लेता है 14 अगस्त 1947 को, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट कंट्री बना था। और फाउंडिंग फादर किसको माना जाता है? मोहम्मद अली जिन्ना को माना जाता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं इनसे रिलेटेड जो आपको याद रखनी है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। Lala Lajpat Rai did not write in, तो लाला लाजपत राय जो है किस में नहीं लिखा, किस लैंग्वेज में नहीं लिखते थे? तो हिंदी में, पंजाबी में, उर्दू में, पर्शियन में, काफ़ी लैंग्वेज में ये लिखते थे, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज में जो है ये नहीं लिखते हैं। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब लाला लाजपत राय क्वेश्चन में है तो इस इनसे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। लाला लाजपत राय को लायन ऑफ पंजाब के नाम से भी जाना जाता है, या फिर शेर ए पंजाब, शेर ए पंजाब के नाम से, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये बन गया। अब all India trade union Congress की शुरुआत जब हुई थी 1920 में, तो इन्होंने इसको प्रिसाइड किया था। याद रखिएगा, all India trade union Congress की शुरुआत 1920 में जो हुई थी उसमें ये प्रेसिडेंट थे या फिर इन्होंने प्रिसाइड किया था।
अब देखो, याद होगा आपको साइमन कमीशन जब 1927 में भारत आता है तो साइमन कमीशन के दौरान जो है इन पे लाठीचार्ज होता है लाहौर के अंदर और उन्हीं की इंजरीज की वजह से जो है इनकी बाद में मृत्यु भी हो जाती है, राइट। एक स्पेशल सेशन हुआ था दोस्तों, स्पेशल सेशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1920 में कलकत्ता में, जो कि इन्होंने प्रिसाइड किया था। उस समय ये प्रेसिडेंट थे इसके, तो ये बातें आपको याद रखनी है। और इन्होंने नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो हुआ था, ठीक है, नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट उसको अपोज किया था, उसका विड्रॉल को जो है अपोज किया था। नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट कब स्टार्ट हुआ था? 1920 में, खत्म हुआ था 1922 के अंदर, तो इसको अपोज किया था इन्होंने। अब जो स्वराज पार्टी जो बनी थी, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने जो स्वराज पार्टी बनाई थी 1922 के अंदर, 23 के अंदर, तो ये उसमें भी ये फाउंडिंग फादर के नाम से जो है जाने जाते हैं, यानी कि इनका भी रोल था उनमें इसको बनाने में। अब देखिए दो न्यूज़पेपर के ये एडिटर थे जो कि आपको याद रखने, एक था बंदे मातरम, एक था बंदे मातरम और दूसरा था पंजाब, ठीक है, and the people. Vande Mataram and Punjab and the people जो है ये दो एडिटर, इन दो न्यूज़पेपर के ये यहाँ पे एडिटर थे। और भी कई सारी चीज़ें हैं जो कि आपको याद रखनी है लाल लाल लाजपत राय से रिलेटेड, जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। The system of budget was introduced in India during the viceroyalty of. Budget की व्यवस्था भारत में किसकी वायसरायता में लागू की गई? तो देखिए जो बजट सिस्टम था वो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे जो है यहाँ पे आ, किया गया था, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे किया गया था। अब देखिए इनका टेन्योर आपको याद रखना है 1856 से लेके 1862। अब जो म्यूटिनी हुई थी रिवोल्ट ऑफ 1857, वो इन इन्हीं के टाइम पे हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। और इनसे पहले कौन थे? लॉर्ड डलहौजी थे, जो कि 1856 में जो है यहाँ पे हटा दिए गए थे। इन्हीं के टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1858 का, राइट, जिसमें जो है आपका जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो पहले कहलाया जाता था उसको कहलाया जाने लगा वाइसरॉय ऑफ इंडिया, ठीक है। तो गवर्नर जनरल वाइसरॉय में कब कन्वर्ट हुआ? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1858 का, उसमें जो है इसको चेंज किया गया। अब 1858 में ही जो आपकी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स थी, ठीक है, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसने स्टार्ट करी थी? लॉर्ड डलहौजी ने स्टार्ट करी थी और इन्होंने उसको बंद किया था 1858 में। या ये बातें आपको याद रखनी है। इन्हीं के दौरान code of criminal procedure, code of criminal procedure जो है ये स्टार्ट हुआ था। जो इंडियन हाई कोर्ट एक्ट आया था जिसमें हाई कोर्ट्स बनी थी हमारी तीन, वो भी इनकी इन्हीं के समय में आई थी। इंडियन पिनल कोड जो आया था वो भी इनके समय में आया था 1858 में। बंगाल रेंट एक्ट आता है 1859 में, वो भी इनके समय में आ, आया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इनसे रिलेटेड जो कि आपको याद रखनी है। लॉर्ड कैनिंग याद रखिएगा, बजट सिस्टम इनके टाइम पे इंट्रोड्यूस हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। Who was the founder president of India Independence League? तो भारतीय स्वाधीनता लीग के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे?
तो ये थे रास बिहारी बोस, ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, रास बिहारी बोस। अब ये जो है इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की शुरुआत हुई थी 1942 में, ये बनी थी कहाँ पे? जापान के टोक्यो में। टोक्यो जापान में जो है इसकी शुरुआत हुई। और ये किस लिए बनाई गई थी? Actually to remove the British colonial rule in India, ठीक है। तो जो कॉलोनियल रूल था ब्रिटिशर्स का, उसको रिमूव करने के लिए जो है आउटसाइड इंडिया जो है एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी रास बिहारी बोस के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, हाँ एक और चीज़ याद रखना है आपने रास बिहारी बोस से रिलेटेड कि जो लॉर्ड हार्डिंज थे, वाइसरॉय हमारे लॉर्ड हार्डिंज, उन पे जो बॉम्ब फेंका गया था वो भी इनके द्वारा फेंका गया था। तो डेट आपको बतानी है मुझे कि कौन सी वो डेट थी, ईयर आपको बताना है, डेट नहीं बतानी है, ईयर आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन सी वो ईयर था जिसमें लॉर्ड हार्डिंज पे जो है बॉम्ब अटैक किया गया था और उस कॉन्स्पिरेसी, किस कॉन्स्पिरेसी के केस में जो है इनको पकड़ा गया था, वो कॉन्स्पिरेसी का केस जो है वो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। That is Mahatma Gandhi gave the call to reject foreign goods during the, Mahatma Gandhi ने किसके दौरान जो है विदेशी सामान के बहिष्कार का आह्वान किया था? तो देखिए स्वदेशी मूवमेंट में किया था, याद होगा आपको कब हुई इंट्रोड्यूस, ये हुई थी 1905 में, जब कोलकाता टाउन हॉल में जो है एक बड़ी सी गैदरिंग होती है, मीटिंग होती है। और ये किसका रिएक्शन था? देखिए आपको पता होगा 1905 में ही जो है बंगाल का विभाजन किया गया था, यानी कि पार्टीशन ऑफ जो है बंगाल हुआ था रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा, right, sorry Robert, sorry not Robert Clive, that is Lord Curzon के द्वारा, ठीक है। सो उसके रिएक्शन में ही जो है स्वदेशी मूवमेंट को इंट्रोड्यूस किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। तो 1905 में इंट्रोड्यूस हुई। इसमें जो तीन लीडर के नाम आपको याद रखने हैं, लाल बाल पाल, जिसको आप जो है बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय के नाम से जानते हैं, जो कि एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, तो उन्होंने जो है इसकी वहाँ पे शुरुआत करी थी। बाद में जो है जो नॉर्मल बाकी जो मॉडरेट लीडर्स थे, ठीक है, उन्होंने भी जो है इसको ज्वाइन कर लिया था, राइट। सो ये याद रखिएगा। एंड जो ये जो पार्टीशन ऑफ बंगाल था, इसको जो अनाउंस किया गया था जुलाई 1905 में किया था, ये भी डेट आपको याद रखना है, जुलाई 1905 में जो है पार्टीशन ऑफ बंगाल को अनाउंस कर दिया गया था, ओके। और नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन जो है 1906 में बना, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन 1906 में। देखिए क्या था स्वदेशी मूवमेंट में, क्या था कि सब कुछ जो है हम स्वदेशी करेंगे, यानी कि कोई भी डिपार्टमेंट है, कोई भी हम जो सर्विस दे रहे हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर, वो हम सभी को जो है रिज़ाइन देंगे वहाँ से, ना ही हम उनके वस्त्रों को जो है क्लॉथ्स को पहनेंगे, हम जो है खुद ही खादी कपड़ा जो है यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है उन्होंने स्वदेशी मूवमेंट में करी थी। अब देखो स्वदेशी मूवमेंट जो है जब 1907 में सूरत स्प्लिट होता है, जिसमें जो मॉडरेट लीडर्स थे वो अलग हो गए और जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे वो अलग हो गए थे। आपको पता होगा सूरत स्प्लिट के नाम से हम इसको जानते हैं क्योंकि सूरत में ये सेशन हुआ था।
राइट। आपने मुझे एक क्वेश्चन बताना है, दो आपको क्वेश्चन पूछूंगा मैं। 1905 का सेशन एग्जाम में पूछा जाता है और 1906 का सेशन जो हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, ये कहाँ कहाँ किस लोकेशन में हुआ था ये आपको बताना है। और उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे, यानी कि किसने प्रिसाइड किया था इन दोनों सेशन में, ये आपने कमेंट सेक्शन में बताना है दोस्तों। तो this was the today's lecture. I hope you like this video. अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए जय हिंद।